हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel Accounting Masterclass. Last lecture में हमने Absorption Of Overhead डिटेल में डिस्कस किया था। वहां हमने छह मेथड्स देखे थे Overhead Absorption Rate के। वहां मैंने आपको बताया था कि वैसे तो सारे ही ओवरहेड रेट इंपॉर्टेंट है, सभी को पढ़ना है हमें अच्छे से, बट उसमें से MHR that is machine hour rate, ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है। चाहे आप B.Com की बात करिए चाहे BBA की, इस टॉपिक पे क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में। तो इसीलिए मैं MHR को अलग से और डिटेल में विद Numerical आज के इस लेक्चर में कवर करूंगी। तो चलिए डिटेल में देखते हैं कि आज के इस लेक्चर में हम कौन-कौन से सब टॉपिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो हम इस लेक्चर में हम MHR that is machine hour rate, ठीक है, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि Machine Hour Rate क्या होता है, उसके बाद इसकी यूजफुलनेस, क्या जरूरत है, why this concept केम, ये जो Machine Hour Rate का कॉन्सेप्ट है ये पढ़ना क्यों जरूरी है, इसकी यूजफुलनेस क्या है, ये समझेंगे एक एग्जाम्पल के साथ। उसके बाद मैं आपको फॉर्मेट बताऊंगी कि Machine Hour Rate कैलकुलेट कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम इसके कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज डिस्कस करेंगे और उसके बाद मैं आपको एक Numerical कराऊंगी MHR पे, that is machine hour rate, okay. और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अपने चैनल के बारे में थोड़ा सा बताना चाहती हूँ। uh, मेरे इस चैनल पर आपको क्लास 11th, 12th, BBA, B.Com और एमबीए के जितने भी Accounting के पेपर हैं उनकी सीक्वेंस में कंप्लीट लेक्चर वीडियो सीरीज मिलती है विद NOTES एंड Numerical. तो इन वीडियोस की मदद से पढ़िए, फ्रेंड्स को फॉरवर्ड करिए और कोई डाउट होना या कुछ फीडबैक देना हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ा भी यूजफुल लगे ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो फिर चलिए आज का लेक्चर फिर हम स्टार्ट करते हैं। Machine hour rate, machine hour rate मतलब क्या होता है, किसी भी मशीन के रन करने पे एक घंटे में जितना खर्चा आता है, ठीक है, कोई भी मशीन अगर रन करती है तो उसको रन कराने में एक घंटे में जितना खर्चा आता है ना, that is called machine hour rate, ठीक है। नाम क्या है, Machine Hour Rate, यानी मशीन के एक घंटे चलने पर जो भी फैक्ट्री का खर्चा आता है that is called machine hour rate. बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। यही चीज देखिए मैंने यहाँ पे लिखी है, Machine Hour Rate मतलब factory expenses incurred in running a machine for an hour, यानी फैक्ट्री की जो मशीन है उसको एक घंटा चलाने में, ठीक है, एक घंटा अगर वो चलती है तो उसमें फैक्ट्री का कितना खर्चा आता है, that is called machine hour rate. ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब आप सोच रहे हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे Machine Hour Rate, तो Machine Hour Rate कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है, प्रोडक्शन ओवरहेड। ये देखिए यहाँ पे फॉर्मूला लिखा हुआ है। Machine Hour Rate कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है, production overhead divided by number of machine hour, ठीक है, प्रोडक्शन ओवरहेड मतलब प्रोडक्शन में या फैक्ट्री में जितने भी इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं उन सारे खर्चों को जोड़ेंगे और फिर उसको हम डिवाइड करेंगे किससे, नंबर ऑफ मशीन आवर, यानी किसी पर्टिकुलर ड्यूरेशन में मशीन कितने घंटे चलती है उससे हम डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा Machine Hour Rate, यानी मशीन को एक घंटा चलाने में कितना खर्चा आता है, that is machine hour rate, ये आपका आ जाएगा। ठीक है, अच्छा इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है, ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर पीरियड, यहाँ लिखा है ना ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर पीरियड। ये जो Machine Hour Rate जब आप कैलकुलेट करते हैं तो ये जो प्रोडक्शन ओवरहेड यानी फैक्ट्री के जितने भी इनडायरेक्ट खर्चे हैं ये आप किसी पर्टिकुलर ड्यूरेशन के लेते हैं। ठीक है, ये खर्चे या तो एक महीने के होंगे या एक वीक के होंगे, ठीक है, या चलिए पर डे के हो सकते हैं या तीन महीने के। तो जितने भी खर्चे हैं ना इनको एक कॉमन बेस पीरियड में आप कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, इसीलिए यहाँ पे लिखा है कि ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर पीरियड, यानी उस मशीन पर, ठीक है, उस मशीन पर उस पर्टिकुलर पीरियड पे कितना खर्चा होता है डिवाइडेड बाय उस पर्टिकुलर पीरियड में मशीन कितने घंटे चलती है, इसको आप डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा Machine Hour Rate. तो यहाँ पे जो पर्टिकुलर पीरियड है जिसको बेस पीरियड कहते हैं ना, दिस इज इंपॉर्टेंट, इसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। खैर अभी जब मैं Numerical कराऊंगी तो ये कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, तो Machine Hour Rate समझ में आ गया, किसी भी मशीन को एक घंटा रन करने में जो खर्चा आता है that is called machine hour rate. ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो Machine Hour Rate का जो कॉन्सेप्ट है, why we are studying this topic, हम ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं, MHR क्यों पढ़ रहे हैं, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो आ, मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए किसका लिया है, मैंने यहाँ पे गेम पार्लर का एग्जाम्पल लिया है। आपको मैं एक गेम पार्लर के एग्जाम्पल के साथ ये जो MHR का जो कॉन्सेप्ट है ये समझाने की कोशिश करती हूँ। मैंने यहाँ पे गेम पार्लर का एग्जाम्पल इसलिए लिया है क्योंकि आप, मुझे लगता है कि आप लोग कभी ना कभी जो मॉल्स में जो गेम पार्लर होते हैं जहाँ पे बहुत सारे गेम्स होते हैं, हर घंटे के कुछ चार्जेस होते हैं उसके, ठीक है, वहाँ पक्का आप लोग, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग कभी ना कभी गए ही होंगे, तो इसीलिए मैं इसके इस एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, तो आपने नोटिस किया होगा कि कुछ गेम पार्लर में जो चार्जेस होते हैं वो आवर्स के हिसाब से होते हैं, जैसे एक घंटे के सौ रुपए। ये केवल एग्जाम्पल है कि ऐसा भी होता है कभी कभार गेम पार्लर्स में कि एक घंटे के सौ रुपए चार्जेस हैं। ठीक है, तो आपने कभी नोटिस किया है कि how they have decided कि they will charge hundred rupees for one hour? कैसे ये गेम पार्लर वालों ने डिसाइड किया कि वो एक घंटे के सौ रुपए चार्ज करेंगे? वो डेढ़ सौ भी तो कर सकते थे। ठीक है, तो उन्होंने कैसे ये सौ रुपए का पर टिकट एक घंटे का कैसे उन्होंने डिसाइड किया?
तो ये जो गेम पार्लर वाले हैं इन्होंने एक्चुअली MHR कैलकुलेट किया। इनके यहाँ जो गेम पार्लर में जो मशीन्स हैं, ये सब मशीन ही तो है, ये जो गेम्स हैं ये सब मशीन्स ही तो है, ठीक है। तो ये जो गेम पार्लर वाले हैं इन्होंने MHR that is machine hour rate calculate किया है, ठीक है। इसमें इन्होंने इनकी जो मशीन है वो एक घंटा चलती है तो कितना खर्चा आता है ये इन्होंने कैलकुलेट किया हुआ है पहले से ही। और इसमें उन्होंने सारे खर्चे, इस गेम पार्लर में जितने खर्चे होते हैं ना सारे खर्चे इंक्लूड किए हुए हैं। इस गेम पार्लर की जो शॉप होगी उसका कुछ रेंट जा रहा होगा, कुछ इंश्योरेंस कराया होगा, यहाँ पे कुछ असिस्टेंट भी होंगे, ठीक है, टिकट काउंटर पे भी कोई पर्सन बैठ रहा होगा उसकी सैलरी होगी, इलेक्ट्रिसिटी के खर्चे हो रहे होंगे, ये जो गेम्स ये जो मशीन्स हैं, ठीक है, इनमें कुछ डेप्रिसिएशन भी लग रहा होगा, ये सब मशीन ही तो है, इसीलिए MHR का कॉन्सेप्ट लगा है Machine Hour Rate का, क्योंकि ये सब मशीन है, ठीक है, कुछ डेप्रिसिएशन लग रहा होगा। तो इन्होंने सारे खर्चों को इंक्लूड करते हुए इन्होंने क्या कैलकुलेट किया है, इन्होंने एक बार कैलकुलेट कर लिया MHR that is machine hour rate. इनकी मशीन एक घंटा चलती है तो कितना खर्चा आता है। तो एग्जाम्पल लेते हैं कि सपोज करिए ये जो गेम पार्लर वाला है इसने कैलकुलेट किया MHR तो इनका आया साठ रुपए, ठीक है, यानी इनकी जो मशीन एक घंटा चलती है तो इनका खर्चा आता है सिक्सटी रुपीज, ठीक है। फिर ये इसमें क्या जोड़ते हैं, अपना प्रॉफिट मार्जिन। तो एग्जाम्पल लेते हैं कि सपोज करिए इन्होंने फोर्टी रुपीज का अपना प्रॉफिट मार्जिन जोड़ा, ठीक है, तब जाके जो एक घंटे के चार्जेस वो आपसे चार्ज करते हैं दैट इज रुपीज हंड्रेड, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट यूज होता है। इन्होंने कैलकुलेट किया MHR तो इनका आया कि इनकी मशीन एक घंटा चलती है तो साठ रुपए का खर्चा आता है। फिर इसमें इन्होंने प्रॉफिट मार्जिन जोड़ा और तब जाके टिकट की कॉस्ट आती है कि एक घंटे का जो चार्जेस हैं इस गेम को यूज करने के दैट इज हंड्रेड रुपीज. तो ये कॉन्सेप्ट यूज होता है। तो ये इंपॉर्टेंस है MHR की, ठीक है। मुझे एक और एग्जाम्पल याद आ रहा है, जो जेसीबी मशीन्स होती हैं, जेसीबी मशीन्स होती है ना जो खुदाई के लिए यूज होती हैं, जनरली कंस्ट्रक्शन साइट्स पे आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो जेसीबी मशीन के जो ओनर होते हैं वो भी MHR का ही कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, वो भी कैलकुलेट करते हैं कि उनकी मशीन अगर एक घंटा चलती है तो कितना खर्चा आता है, ठीक है। और फिर उसमें वो अपना प्रॉफिट मार्जिन जोड़ते हैं और उसके हिसाब से वो फिर चार्ज करते हैं अपने कस्टमर से कि अगर जेसीबी मशीन को उनका कस्टमर एक घंटा यूज करता है तो कितने चार्जेस आएंगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है MHR का, ये यूजफुलनेस है MHR की। सोचिए अगर MHR का कॉन्सेप्ट नहीं होता तो कैसे ये गेम पार्लर वाले को पता चलता कि ये एक घंटे के इसे कितने चार्ज करने चाहिए, या जेसीबी मशीन का जो ओनर है इसको कैसे पता चलता कि इसको एक घंटे के अपने कस्टमर से कितना चार्ज करना चाहिए, ठीक है। तो this is the importance of MHR, machine hour rate, ये इसकी इंपॉर्टेंस है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ फॉर्मेट, MHR कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसका फॉर्मेट देखते हैं। सबसे पहले ऐसा आप एक फॉर्मेट बनाएंगे, एक कॉलम बनाएंगे पर्टिकुलर्स का और एक कॉलम आप बनाएंगे पर डे या पर वीक या पर मंथ या पर ईयर, जो भी आपने बेस पीरियड लिया है ना, एक उसका कॉलम बनाएंगे और एक पर आवर का कॉलम बनाएंगे। देखिए Machine Hour Rate, हमें मशीन एक घंटा चलती है उसका खर्चा निकालना है ना, तो पर आवर का कॉलम तो बनेगा ही। कुछ क्वेश्चन में आप भले ही चाहे तो इस कॉलम को स्किप कर सकते हैं, ये जो कॉलम है ना इसको आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन पर आवर का कॉलम बनेगा ही। तो एक कॉलम बनेगा पर्टिकुलर्स का, एक कॉलम बनेगा पर आवर का, ठीक है। फिर आप सबसे पहले यहाँ पर डिसाइड करते हैं बेस पीरियड। बेस पीरियड मैंने बताया था जितने भी खर्चे हैं क्वेश्चन में, जितने भी खर्चे दिए जाएंगे वो या तो पर मंथ के होंगे या पर डे के या पर वीक के होंगे। तो आप एक कॉमन बेस लेंगे सारे खर्चों को। जैसे एग्जांपल लेते हैं पर मंथ है तो सारे खर्चों को पर मंथ यानी हर महीने का कितना खर्चा था आप उसमें कन्वर्ट करके ही लिखेंगे, तो दैट इज बेस पीरियड, ठीक है। फिर उस बेस पीरियड में मशीन कितने घंटे चली, दैट इज वर्किंग आवर. यानी अगर हमने बेस पीरियड पर मंथ लिया है तो उस महीने में मशीन कितने घंटे चली वो हम यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया। उसके बाद जितने भी खर्चे होते हैं उस मशीन पे, जितने भी खर्चे होते हैं उसको हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, ठीक है। कौन कौन सी? सबसे पहले स्टैंडिंग चार्जेस या जैसे कह लीजिए फिक्स चार्जेस, और दूसरा है वेरिएबल चार्जेस या कह लीजिए मशीन चार्जेस, ठीक है। कुछ खर्चे हैं जो फिक्स रहते हैं, चाहे मशीन 10 घंटा चले चाहे 15 घंटा चले, कुछ खर्चे हैं फिक्स रहेंगे। जैसे फैक्ट्री का कुछ रेंट जा रहा होगा, टैक्स जा रहा होगा, लाइटिंग हीटिंग के खर्चे हैं, सुपरविजन के खर्चे हैं, फैक्ट्री में जो लेबर वेलफेयर के खर्चे हैं, इंश्योरेंस है उसका खर्चा, मैनेजर की सैलरी, फोरमैन की सैलरी, कैंटीन का खर्चा, ल्यूब्रिकेंट वगैरह का खर्चा, ठीक है, और कुछ अदर खर्चे जो फिक्स रहते हैं। मशीन चाहे 10 घंटे चले चाहे 15 घंटे चले, वो खर्चे जो फिक्स रहते हैं वो होंगे स्टैंडिंग चार्जेस, ठीक है। तो आप फिर लिखेंगे उसके बाद टोटल स्टैंडिंग चार्जेस, इन सबको आप सम करेंगे, ठीक है, और फिर आप इसको डिवाइड करेंगे working hour in a base period. Machine जो है उस ड्यूरेशन में कितने टोटल घंटे चली उससे डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा per hour, standing charges per hour, total कितने स्टैंडिंग चार्जेस हैं पर आवर आ जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, जितने भी वेरिएबल खर्चे हैं मशीन के वेरिएबल खर्चे, ठीक है, वो आप एक एक करके जोड़ेंगे जो भी आपको क्वेश्चन में दिए हैं। जैसे उसमें सबसे पहले डेप्रिसिएशन, मशीन जितना ज्यादा चलेगी उतना ज्यादा डेप्रिसिएशन होगा, ठीक है। डेप्रिसिएशन का फॉर्मूला क्या है, cost of machine minus scrap value divided by working life, total life of machine in hour, ठीक है, मशीन की जो टोटल लाइफ है उससे डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा डेप्रिसिएशन, ठीक है, ये वेरिएबल खर्चा है। अगला रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी वेरिएबल खर्चा है, ठीक है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस इसको डिवाइड करेंगे वर्किंग आवर से तो पर आवर का खर्चा आ जाएगा।
फिर उसके बाद पावर, जितना ज्यादा मशीन चलेगी उतना ज्यादा पावर कंज्यूम होगा, ठीक है। उसके बाद स्टीम एंड वाटर, ये फैक्ट्री के केस में स्टीम एंड वाटर है, जितना ज्यादा मशीन चलेगी उतना ज्यादा स्टीम और वाटर का कंजप्शन होगा, ठीक है। फिर आप इन सबको ऐड करेंगे, आपका आ जाएगा Machine Hour Rate, ठीक है। यानी मशीन आपकी एक घंटा चलती है तो कितना खर्चा आता है वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो बहुत आसान है MHR कैलकुलेट करना। अभी मैं जब क्वेश्चन कराऊंगी ना तो और अच्छे से क्लियर होगा। अब देखते हैं कि कुछ फायदे, कुछ advantages and disadvantages of MHR। ये जो Machine Hour Rate का कॉन्सेप्ट है इसका कुछ फायदा भी है और कुछ नुकसान भी है। Machine Hour Rate का सबसे इम्पोर्टेंट uh, जो बेनिफिट है that is it is very scientific and practical and accurate method. ये जो Machine Hour Rate मेथड है ये बहुत ही साइंटिफिक मेथड है, प्रैक्टिकल मेथड है और बहुत एक्यूरेट मेथड है of absorption of factory overhead. Factory overhead के एब्जॉर्प्शन का बहुत ही सटीक एक्यूरेट मेथड है। इसका जो रिजल्ट आता है वो एकदम करेक्ट आता है, ठीक है। This is the importance of machine hour rate, इसीलिए ये बहुत यूज किया जाता है, ठीक है। और Machine Hour Rate बेसिकली वहां पे यूज किया जाता है जहां पे प्रीडोमिनेंटली मशीन से काम लिया जा रहा हो, ठीक है, जहां पे मशीन का मेजर रोल हो, जहां पे वर्कर से कम काम हो रहा हो, ठीक है, कम काम लिया जा रहा हो, जहां पे मेन जो है मशीन से काम लिया जा रहा हो, वहां पे ये कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है MHR का, Machine Hour Rate का, ठीक है। This is the first importance, this is the first advantage. दूसरा एडवांटेज क्या है Machine Hour Rate का कि this method take into account time factor. ये जो मेथड है यहाँ पे टाइम फैक्टर जो मैंने बताया था ना, बेस पीरियड, इसको कंसीडर करके MHR कैलकुलेट करते हैं। तो इससे जो रिजल्ट आता है ना that is more accurate, वो ज्यादा एक्यूरेट रिजल्ट आता है। तो this is the second advantage of MHR। इसका एक नुकसान भी है, नुकसान नहीं है कह लीजिए डिसएडवांटेज है। डिसएडवांटेज ये है कि it is little bit costly method, ये थोड़ा सा कॉस्टली मेथड है। क्यों कॉस्टली है? क्योंकि इसमें आपको आपका एडिशनल काम बढ़ जाता है, आपको एसेस करना पड़ता है कि मशीन उस बेस पीरियड में कितने घंटे चली, ठीक है। तो आपको मशीन को मॉनिटर करना पड़ेगा, सारे खर्चों को कैलकुलेट करना पड़ेगा, उन्हें पर आवर में कन्वर्ट करना होगा, तो एडिशनल वर्क बढ़ेगा, पेपर वर्क बढ़ेगा, कैलकुलेशंस बढ़ेंगे, ठीक है। तो it is bit costly method, ये थोड़ा सा कॉस्टली मेथड है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम करेंगे एक क्वेश्चन MHR पे, ठीक है। बट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, मैं यहाँ पे बताऊंगी कि क्वेश्चन हम करेंगे कैसे, और इस लेक्चर के ओवर होने के बाद आप ये क्वेश्चन खुद से ट्राई करेंगे, ठीक है। और मुझे नीचे फीडबैक में बताएंगे कि आपने ट्राई किया कि नहीं और आपका आंसर आया कि नहीं। वैसे आ जाएगा, मुझे पता है, बहुत आसान क्वेश्चन है ये और बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ठीक है। From the following information compute the MHR। आपको कुछ इंफॉर्मेशन दी है, आपको MHR कैलकुलेट करना है in respect of machine number ten for the month of January. देखिए फैक्ट्री में तो कई मशीन्स होती हैं, ठीक है, तो हर मशीन के लिए आप अलग MHR कैलकुलेट करते हैं।
सिमिलर टाइप की मशीन है तो अलग बात है, ठीक है, बट हर मशीन का MHR अलग कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मशीन नंबर टेन, मशीन नंबर टेन है, उसका आप MHR कैलकुलेट कर रहे हैं। और आ, कब के लिए, बेस पीरियड क्या है, for the month of January, जनवरी महीने के लिए आप MHR कैलकुलेट कर रहे हैं। फिर आपको कुछ इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दी गई है। सबसे पहला दिया है कॉस्ट ऑफ मशीन, मशीन की कॉस्ट कितनी है, थर्टी टू थाउजेंड। स्क्रैप वैल्यू क्या है, estimated scrap value two thousand, effective working life ten thousand hours. फिर रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा over the life period of machine, यानी मशीन की पूरी लाइफ पीरियड में जो रिपेयर मेंटेनेंस का खर्चा है दैट इज टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। फिर स्टैंडिंग चार्जेस बताए गए हैं, यानी फिक्स चार्जेस बताए गए हैं for the month of January is four hundred, rupees four hundred, ठीक है। फिर उसके बाद पावर कंज्यूम की इंफॉर्मेशन दी है कि जो मशीन है वो कितने का पावर कंज्यूम करती है, छह सौ रुपए का पावर कंज्यूम करती है। और रेट क्या है, एक यूनिट के चार्जेस हैं तीस पैसा, ठीक है, ये आपको बताया गया है। फिर इसके बाद एक और एडिशनल इंफॉर्मेशन है कि मशीन कंज्यूम करती है ten unit of power per hour, यानी एक घंटे में दस यूनिट पावर कंज्यूम करती है, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में दी गई है, ठीक है। अब चलिए हम क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। मैंने आपको फॉर्मेट तो बताया था, सबसे ऊपर आप यहाँ पे लिखेंगे computation of machine hour rate, ठीक है। यहाँ पे आप बेस पीरियड लिखेंगे और यहाँ पे टोटल वर्किंग लाइफ आवर में जो है वो लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है बट आप लिखेंगे। यहाँ पे बेस पीरियड क्या होगा, बेस पीरियड होगा वन मंथ, और बेस पीरियड क्या है, जनवरी, जनवरी का वन मंथ, ठीक है। तो base period is one month. फिर उसके बाद वर्किंग लाइफ, यानी उस बेस पीरियड में मशीन कितने घंटे चली है, ये जो जनवरी का महीना है इस महीने में मशीन कितने घंटे चली है वो आप यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। अब बताइए ये इंफॉर्मेशन क्या आपको क्वेश्चन में दी है, तो आप देखेंगे ये इंफॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली नहीं दी है, इनडायरेक्टली दी है, आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट है कि जनवरी के महीने में मशीन टोटल कितने घंटे चली है, क्योंकि ये जो पर आवर का जो कॉलम है ना ये उसी से निकला है। पर आवर का कॉलम आप तभी निकाल पाएंगे जब आपको पता रहेगा कि जनवरी महीने में मशीन कितने घंटे चली है। तो चलिए पहले वही कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो वो इन्फॉर्मेशन अब क्वेश्चन एक बार आप वीडियो पॉज करिए, ठीक है, और देखिए कि कौन सी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में कौन सी इंफॉर्मेशन है जिसको यूज करके हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि जनवरी महीने में मशीन कितने घंटे चली है, ये कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे लास्ट की टू इंफॉर्मेशंस, ये और ये, ये जो आखिरी की दो इंफॉर्मेशन है ना, इनको यूज करके हम निकाल सकते हैं कि जनवरी महीने में मशीन कितने घंटे चली है। बाकी जो भी इंफॉर्मेशन है उनसे हम नहीं निकाल पाएंगे, उतनी दी नहीं है कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन, ठीक है, बट लास्ट की जो दो इंफॉर्मेशन है इससे निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम वही कैलकुलेट करते हैं। तो इधर देखिए वर्किंग नोट में दिया हुआ है वर्किंग नोट में दिया है कि number of machine hour during the month of January is computed below. कितने घंटे मशीन चली है जनवरी महीने में, या यहाँ पे हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया है कि जो पावर का कंजप्शन है वो 600 रुपए का कंजप्शन हुआ है, ठीक है। जनवरी के महीने में 600 रुपए का कंजप्शन हुआ है और एक यूनिट के चार्जेस कितने हैं, 30 पैसा। तो हम निकाल सकते हैं कि कितने यूनिट, ध्यान से समझिएगा, तो हम निकाल सकते हैं कि कितने यूनिट का कंजप्शन हुआ है in the month of January, कितने यूनिट मशीन ने कितने यूनिट पावर कंज्यूम किया है in the month of January. हमें टोटल अमाउंट पता है 600 और एक यूनिट का अमाउंट हमें पता है 30 पैसा, तो हमारा आ गया 2000 यूनिट, यानी जनवरी के महीने में मशीन ने 2000 यूनिट पावर कंज्यूम किया है। ये हमारा आ गया इस इंफॉर्मेशन से, ठीक है। उसके बाद देखिए अगली इंफॉर्मेशन क्या दी है कि एक घंटे में मशीन 10 यूनिट कंज्यूम करती है, ठीक है, यानी 10 यूनिट कंज्यूम करती है एक घंटे में, तो 2000 यूनिट कंज्यूम करेगी कितने घंटे में, तो बताइए कितने घंटे में, 200 घंटे में करेगी ना, ठीक है। आपको ये पता चल गया है कि जनवरी के महीने में 2000 यूनिट कंज्यूम हुई है और आपको ये पता है कि 10 यूनिट एक घंटे में कंज्यूम होती है, तो 2000 यूनिट कितने घंटे में कंज्यूम होगी, 200 घंटे में कंज्यूम होगी, यानी जो मशीन है वो जनवरी महीने में 200 घंटे चली है। ये समझ में आ गया? अगर न समझ में आए तो वीडियो को दोबारा रिवाइंड करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये निकालेंगे तभी आगे क्वेश्चन होगा, वरना क्वेश्चन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आपका जो वर्किंग आवर है बेस पीरियड में दैट इज 200 आवर, वो आपने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन करना बहुत आसान हो गया है। अब जितने भी खर्चे हैं मैंने बताया था स्टैंडिंग चार्जेस अलग लिखेंगे, वेरिएबल चार्जेस अलग लिखेंगे। तो क्वेश्चन में देखिए स्टैंडिंग चार्जेस यानी फिक्स चार्जेस दिए हैं, हाँ ये देखिए ये दिया हुआ है स्टैंडिंग चार्जेस, स्टैंडिंग चार्जेस, ठीक है, कितना है 400, यानी ये जो 400 रुपए का खर्चा है ये तो पूरे महीने का खर्चा है ना, हमें तो Machine Hour Rate यानी पर आवर का खर्चा निकालना है, तो 400 को हम डिवाइड करेंगे 200 से, ठीक है, क्योंकि मशीन जनवरी महीने में 200 घंटे चली है, हम 200 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 400 को 200 से डिवाइड किया आ गया 2 रुपीज पर आवर, ठीक है। उसके बाद जितने भी वेरिएबल खर्चे हैं क्वेश्चन में उनको रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। सबसे पहला कौन सा खर्चा है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस। देखिए रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा है, ठीक है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस पे दिया है कितने का खर्चा है, 2500 का, और ओवर द लाइफ यानी पूरी लाइफ में मशीन के पूरे लाइफ में कितने का खर्चा होता है, 2500। तो मशीन जो है पूरे लाइफ में कितने वर्किंग आवर हैं, 10,000। तो आप इनको डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा पर आवर का खर्चा। एक घंटे में रिपेयर एंड मेंटेनेंस का कितना खर्चा आता है, 25 पैसा, ठीक है। फिर इसके बाद अगला जो वेरिएबल एक्सपेंस है दैट इज पावर. जितना मशीन चलेगी उतना पावर कंज्यूम होगा, ठीक है। तो मशीन एक घंटे में कितना पावर कंज्यूम करती है, 10 यूनिट पावर कंज्यूम करती है, ठीक है। और एक यूनिट का खर्चा कितना है, 30 पैसा, तो 10 यूनिट का खर्चा कितना होगा, तीन रुपए, ये होगा ना। दस यूनिट का खर्चा कितना होगा, दस यूनिट का खर्चा अगर तीस पैसे के हिसाब से जोड़े तो तीन रुपए होगा। तो यानी पावर का भी निकला है कि पावर जो कंजप्शन हो रहा है एक घंटे का तीन रुपए हो रहा है, ये भी आ गया हमारा। अगला बताइए कौन सा खर्चा है क्वेश्चन में दिया हुआ है वेरिएबल खर्चा, तो अगला है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन के लिए जो नेसेसरी चीजें चाहिए जैसे cost of machine, scrap value, effective working life, ये इंफॉर्मेशन दी है। तो अब हम डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे। तो डेप्रिसिएशन हम जानते हैं cost of machinery minus scrap value divided by working life, ठीक है, आवर्स में। तो आप जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका आ जाएगा डेप्रिसिएशन तीन रुपए, ठीक है। तो डेप्रिसिएशन यानी हर घंटे मशीन कितने डेप्रिसिएशन का कितना खर्चा आ रहा है, तीन रुपए, ठीक है। अब बताइए इसके अलावा क्वेश्चन में कोई भी इंफॉर्मेशन दी है आपने? देखिए सारी इंफॉर्मेशन यूज कर ली है, ठीक है। अब ऐसी और कोई इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में नहीं दी हुई है, ठीक है। तो अब क्या आप सिंपली करेंगे, सिंपली आप इन सारे आइटम को ऐड कर देंगे तो आपका आ जाएगा आठ रुपए पच्चीस पैसे, यानी machine hour rate is eight rupees twenty five पैसे। यानी मशीन अगर एक घंटा चलती है तो कितना रुपए का खर्चा आता है, आठ रुपए पच्चीस पैसे का खर्चा आता है, ठीक है। तो this is the concept of MHR. तो इस तरीके से MHR के क्वेश्चन किए जाएंगे, बहुत आसान है। सारे जितने भी खर्चे क्वेश्चन में दिए हैं उसको आप दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, फिक्स एक्सपेंसेस, वेरिएबल एक्सपेंसेस, ठीक है, और फिर उनको यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे। खास बात क्या ध्यान में रखनी है, खास बात ध्यान में रखनी है एक तो बेस पीरियड, ठीक है। तो क्वेश्चन में स्टार्टिंग में ही दिया है कि for the month of January, यानी बेस पीरियड क्या है, वन मंथ, एक महीने का बेस पीरियड है यहाँ पे, और कौन सा है, जनवरी का महीना। तो बेस पीरियड समझ में आ गया। अब उस बेस पीरियड में मशीन कितना घंटा चली है ये आप यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको यहाँ पे जितने भी आइटम है ना वो पर आवर के टर्म में ही रिकॉर्ड करने हैं, हर घंटे के टर्म में रिकॉर्ड करने हैं, क्योंकि आंसर आपको पर आवर में चाहिए ना, ठीक है। तो आप जितने भी यहाँ पे अमाउंट लिखेंगे ना उन्हें पर आवर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का लेक्चर मैं यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। और अगर ये वीडियो समझ में आए तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। बहुत मेहनत लगती है एक एक वीडियो बनाने में। तो this was all about this lecture. Thank you and have a good day. God bless you.